अब इसमें हमें जो है कंप्रेसर डालेंगे यह कंप्रेसर आइल हम इसलिए डाल रहे हैं कि अब इसको हम ढख देंगे ढखना इसलिए जरूरी है कि अगर इसके अंदर गंदगी चली जाएगी तो यह कंप्रेसर जो है खराब हो सकता है तो इसलिए जब तक आप यह सारे कनेक्शन ना कर लें तब तक जो है आप सबसे पहले तो जो ऑईल वगरा जो है थोड़ा सा इनके उपर भी लगा देंगे तो इनकी जो फिटिंग है वो काफी अच्छी आ जाएगी इनके ओल पर लगा दे और एक कनेक्शन जो है वो भी हम कर लेंगे चली फटा फट सारा कनेक्शन हम कर लेंगे